क्योंकि जो बोल रहा है ना उसका भी नॉलेज में यही गया, यही सेंस में बोलता है, उस वजह से हमें गुस्सा कर रहे हैं ना। वरना मैं न्यूजीलैंड में जाती हूँ, फॉरेन जहीं भी, मतलब अब फॉरेन तो इतना नहीं गया हूँ, पता नहीं है, न्यूजीलैंड गया हूँ अभी तक मैं विदेश में। न्यूजीलैंड तो मेरा घर जैसा है ना, मेरे बेटियाँ वहीं बैठते हैं सब, मेरे चारों बच्चे। अमेरिका यूएसए तो मैं ज़रूर जाऊंगी क्योंकि मेरे सेकंड बेटी वहाँ पे है। दो देश तक गारंटी है, बाकी पता नहीं। वहाँ पे ना वो you looking so hot बोलेगा ना, उसका मतलब है कि बहुत उसको अच्छा किया, मतलब उसको अच्छा बोल रहे हैं। वहाँ का लोगों का सेंस अलग तरह, उनका सही के लिए बोलते हैं ना, इसीलिए गुस्सा नहीं आते। इंडिया और नेपाल में ये सब बोलने का मतलब है कि ये भाभियों को रात में लिखता है बहुत, मैंने देखा है सबका, मतलब ये हाईलाइट होके आता है ना, तो मैं देखने जाती हूँ तो भाभियाँ इतना इतना कपड़े भी खोल खोल के बैठती है और उसके बाद ओ भाभी you looking so hot कुछ कुछ लिखता रहता है। उस वजह से मुझे भी ना थोड़ा सनकी हो गया था, ठीक है बेटा। दोबारा से सोच समझ के लिखना बोलना, ठीक है। सेंस ठीक रखो तो कोई बात नहीं है, मगर तुम भी वही सेंस में बोला है, गलत सेंस में, ठीक है। इस वजह से मैं बोल रही हूँ, वरना मुझे कुछ नहीं है, ठीक है। माफ कर दिया बेटा, दोबारा से ये जरूरत मत करना, ठीक है। क्योंकि दादी बोलते हो तो एक दादी का इज्जत नहीं होता है। तुम्हारे दादी को तुम हॉट बोल के बोलोगे ऐसा, मतलब तुम इतना फॉरेन मतलब वेस्टर्न तो नहीं बन गए ना, अभी भी इंडियन हो, ठीक है बेटा, ये बात याद रखना, ठीक है। अपने सेंस के हिसाब से होता है ना बात। You looking gorgeous hot बोलता है वहाँ तो बुढ़ियों को भी बहुत उसको, क्योंकि इनकरेज करने के लिए गलत नहीं सोचता लोग। दादी से भी मजाक कर लूं, वैसा दादी से मजाक भी तो कर लेते हैं, इसलिए बोल दिया। हाँ, इस बार तो मैंने माफ कर दिया, कोई बात नहीं। वही तो दादी से मजाक करते हैं मगर सेंस के हिसाब से होता है ना। तुम्हारे सोच सेंस कहाँ पे है उस उसका हिसाब से करते हैं, ठीक है। अब मेरे बेटियों का बच्चे बच्ची वहाँ पे फॉरेन पे पल रहा है ना, उनका सब संस्कार कल्चर वहीं का होता है। अब वो लोग मेरे को दादी you looking so hot बोलेगा ना, मुझे कुछ माइंड नहीं, फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो लोग मेरे को और भी इनकरेज कर रहे हैं कि अभी भी आप स्टिल मतलब अभी भी दादी आप तो बहुत सुंदर दिख रहे हो, मतलब हॉट दिख रहे हो, ऐसा है। यहाँ का लड़का लोग फुच्चे लोग मुझे हॉट बोलेगा ना, गुस्सा आएगा मेरे को। बाय बाय मेरा अंजू सीस डार्लिंग, बाय बाय। अरे मुझे भगवान भी मत बनाओ यार, भगवान तो कहाँ, भगवान ऐसा कहाँ होता है, मत बोलो मुझे भगवान मत बनाओ, दादी ही रहने दो, ठीक है बेटा।
मौसी क्या लिख रहे हैं? मेरा मेरा इस ये मोटी मेरा मोटी जा रही है। लिखा है मौसी को पीट डालो। तू आके पीट ले रे मौसा मौसा ढूंढो। इतना इतना दांत मतलब दारा कितने का ज़रूरत नहीं है, मौसा ढूंढ के लाओ जल्दी। हाँ मुझे पता है, ठीक है, हो हो गया तुम्हारा time. Thank you so much मेरे मोटी Poonam. Thank you thank you I love you. Hot की जगह वाह सब सम, समाल हो क्या है सब क्या सकता था। दादी आज बहुत सुंदर लग रहे हाँ वही तो मैं बोल रही थी। हाँ सुंदर लग रही बोलेगा ना अच्छा सुंदर लग रही वो तो सही है ना। मगर ये सेंस के हिसाब से जाता है ना हमारे कल्चर के हिसाब से इंडियन नेपाली का ना कल्चर एक जैसा है बात भी मतलब लिखने में भी एक ही जैसा आता है ना। उस मतलब सिमिलरिटी होता है ना तो उस वजह से मुझे पता है ना इंडियन क्या सोचता है क्या सोच के ये वर्ड निकालता है नेपाली क्या सोच के निकालता है मुझे पता है इस वजह से। ठीक है बेटा कोई इतना बुरी बात नहीं है मगर एक बार गलती से बोल दिया कोई बात नहीं छोड़ो ये भूल जाते हैं डिसमिस। मैंने कहा इस लड़के को पीट डालो मौसी। अच्छा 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 आपको पीटने को नहीं। अच्छा मेरे मेरे बहन होकर मुझे कहाँ पीटेगी मेरे को भी पता था ना। Thank you so much मेरे फेवर में बात करने।